Hello everyone, myself Naveen Kumar और एक कंपनी है जो कि दारू के सेगमेंट में मेनली काम करती है। सो लिकर बनाने का काम करती है, साथ में ही कंपनी जो है जो बायो एपीआईज होते हैं वो बनाने का काम करती है, जो कि फार्मास्यूटिकल सेगमेंट के अंदर में काम आते हैं, जिनसे दवाइयाँ बनती हैं। तो ऐसी ही कंपनी जिसकी आज हम बात करने वाले हैं और वो कंपनी का जो स्टॉक है, आज हम उसकी क्यों बात कर रहे हैं, बिकॉज अगर हम सबसे पहले TechnicalAnalysis की बात करते हैं तो यहाँ पे कंपनी के स्टॉक ने ऑल टाइम हाई के ऊपर में जाकर जो है अपने आप को सस्टेन कर लिया है। तो ऐसा जब होता है यूजुअली कि जब मार्केट सस्टेन हो जाता है ले, हाई लेवल के ऊपर में जाके, दैट मीन्स कि उसने जितने भी सेलर्स होते हैं उनको सबको ग्रैब कर लिया है और बायर्स बहुत ज़्यादा हावी हो गए हैं, तो अब वो ऊपर की तरफ में मार्केट को पुश कर सकते हैं जो बायर्स हैं। तो ऐसा ही सेगमेंट में देखने को मिला कि यहाँ पर जैसे हम लोग देख पाते हैं यहाँ पर कि ये ऑल टाइम हाई था जिसके ऊपर में मार्केट ऊपर गया और बाद में यहाँ पर सस्टेन कर गया और उसके बाद में मार्केट ने अच्छी खासी ऊपर में ही सस्टेन करने के बाद में भी ऊपर की तरफ में ही जोर लगाया। अभी रिसेंटली क्या है कि मार्केट वापस से थोड़ा सा गिरावट में आ रहा है, इसलिए यहाँ पर रेड कैंडल भी बना हुआ दिख रहा है अपने को, बिकॉज मार्केट में ऐसी जो जिस तरीके से अभी इसराइल और ईरान का वॉर का सिचुएशन चल रहा है, साथ में ही चाइना ने इंटरेस्ट रेट्स घटा दी हैं, यूएस ने इंटरेस्ट रेट्स घटा दी हैं, जो कि जिन जो चीज़ें मार्केट में चलती रहती हैं वो जो सिनेरियोज हैं वो चल रहे हैं, जिनकी वजह से यहाँ पर मार्केट में थोड़ी गिरावट फील हो रही है, जिसकी वजह से स्टॉक भी नीचे आया हुआ है। बट यहाँ पर अगर नॉर्मली देखा जाए तो चार्ट ने यहाँ पर हायर की तरफ में ऊपर जाने के ऊपर में ही ध्यान देने का यहाँ पर दिखता हुआ नजर आ रहा है, मतलब जिस तरीके से सिनेरियो बन रहा है। अब इसको अगर हम पास्ट में ट्राई करते हैं तो यहाँ पर पहले भी ये देखिए इसने हाई बनाया था, उसके बाद में यहाँ पर इसने इस लेवल पे सस्टेन किया था। तो इस सस्टेन का अगर लो देखते हैं हम लोग तो ये 600 के आसपास में है और यहाँ पर इसके जो ये सस्टेन करने के बाद में जो लो बनाया था उसके बाद में इसने जो हाई बनाया है तो वो लगभग 1200 के आसपास में, दैट मीन्स कि कंपनी का जो स्टॉक है वो लगभग नाइन्टी टू हंड्रेड परसेंट के आसपास में बढ़ा है पुराने वाले हाई को तोड़ने के बाद में। उससे पहले भी अगर हम लोग जाते हैं यहाँ पर तो यही सेम सिनेरियो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है, जैसे कि यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि कंपनी का हाई था लगभग दो सौ तीस रुपये का, यहाँ पर देखने को मिल रहा है कंपनी का स्टॉक तो तोड़ने के बाद में दो सौ बहत्तर और लो बनाया था तोड़ने के बाद में दो सौ चौंतीस का। उसके बाद में कंपनी का जो स्टॉक है वो डायरेक्ट कहाँ गया है, हाई बना के छः सौ रुपये तक गया है। दैट मीन्स कि कंपनी के स्टॉक ने हंड्रेड अगेन हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा की यहाँ पर बढ़त दर्ज की थी और वही सिने, सेम सिनेरियो अभी सेम यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है, जहाँ पर कंपनी के स्टॉक ने अगेन हाई तोड़ दिया है और कंपनी ने तो हाई तोड़ने के बाद में जो लो बनाया है दैट इज़ अराउंड ग्यारह सौ रुपये के आसपास का। तो अब अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि दो हज़ार के रुपये के आसपास तक कंपनी का स्टॉक जाना चाहिए। अब पॉइंट की बात यह है कि ये तो होगी TechnicalAnalysis. अब बात करते हैं फंडामेंटली कि कंपनी किस तरीके से परफॉर्म कर रही है, क्योंकि टेक्निकल तो हमें मतलब ये दिखा देता है कि बाइंग आ रही है कि नहीं आई, बाइंग तो आ रही है, दिख रही है। अब पॉइंट करते हैं कि कंपनी के अंदर में आज के दिन किस तरीके से वैल्यू हो सकती है, बनी हुई है, कंपनी करती क्या। तो उसके बाद जैसे हमने बात काम किया था, मेनली जो कंपनी का बिजनेस है, जो रेवेन्यू आ रहा है वो पोर्टेबल स्पिरिट दैट मीन्स दारू से कंपनी का मेनली रेवेन्यू आ रहा है, जो कि पाँच हज़ार पाँच सौ पचहत्तर करोड़ रुपए है। जो कि कंपनी का अगर टोटल रेवेन्यू की अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो उसके बारे में हमें जानकारी अगर हम लोग इस Website पर चेक करते हैं तो थोड़ी इन्फॉर्मेशन गलत दी हुई है। उसकी भी मैं बात चर्चा कर लेता हूँ किस तरीके से यहाँ पर इन्फॉर्मेशन गलत है। तो जैसे हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, मार्च 2024 के डेटा के अकॉर्डिंग यहाँ पर तीन हज़ार दो सौ चौरानवे रुपये की ही सेल हुई है। जबकि कंपनी की अगर हम लोग एनुअल रिपोर्ट के अंदर में चेक करते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि कंपनी की जो टोटल सेल हुई है वो सात हज़ार नौ सौ अट्ठारह रुपये करोड़ की सेल हुई है, ठीक है। और यहाँ पर तीन हज़ार के आसपास की कुछ की सेल दिखाई जा रही है। जबकि कंपनी का जो नेट प्रॉफिट निकल के आया है यहाँ पर वो है एक सौ बावन करोड़ रुपए के आसपास में, जबकि नेट प्रॉफिट इस Website के ऊपर में जो दिया हुआ है वो सही दिया हुआ है। अगर इसको हम लोग स्टैंड अलोन बेसिस पे कन्वर्ट करते हैं तो यहाँ पर नेट प्रॉफिट्स सही दिए हुए हैं। ये देखिए एक सौ बावन करोड़ रुपए, वो थोड़ा सा जो कंसोलिडेटेड बेसिस के ऊपर में था, बट कंसोलिडेशन बेसिस के ऊपर में हम लोग बात कर रहे हैं। आज के दिन जो हम बात करेंगे वो कंसोलिडेशन बेसिस के ऊपर में ही बात करेंगे। सो यहाँ पे नेट प्रॉफिट वाला जो डेटा है वो सही दिया हुआ है, जबकि रेवेन्यू वाला जो डेटा है वो गलत दिया हुआ है। तो कई बार चेक कर लें, कई बार हमें यहाँ पर गलत इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। तो हम लोग सही डेटा के हिसाब से बात करते हैं यहाँ पर। तो कंपनी का सबसे पहले हम लोग बेसिक डिटेल्स की अगर बात कर लेते हैं तो आज के दिन यहाँ पर देखने का कोई फ़ायदा ही नहीं है। तो यहाँ पर सबसे मेन जो चीज़ है वो ये है कि कंपनी के जो प्रमोटर लोग हैं, राइट, उनकी यहाँ पर शेयर होल्डिंग के अंदर में कोई चेंजेस नहीं आया है। एफ आई आई की शेयर होल्डिंग में देखते हैं तो बेसिकली अगर पिछले दो साल के अंदर में देखा तो कंपनी की शेयर होल्डिंग बढ़ी है, बट एफ आई ने रिसेंटली इस कंपनी के अंदर में शेयर होल्डिंग घटाई है, क्योंकि अभी तक जो अभी जो फिलहाल जो सिनेरियो चल रहा है वो एफ आई आई बेच के भाग रहे हैं इंडिया के अंदर। I don't know भाई भाग क्यों भाग रहे हैं। डी आई की अगर देखते हैं तो यहाँ पर शेयर होल्डिंग वो भी ठीक ठाक पिछले क्वार्टर के मुकाबले बढ़ी है, और जो पब्लिक है उसकी जो शेयर होल्डिंग है वो भी ठीक ठाक लेवल पे बनी हुई है, जो कि काफ़ी पास्ट टाइम से पास्ट टाइम के मुकाबले जो है थोड़ी सी इंक्रीज यहाँ पर देखने को मिल रहा है, बिकॉज एफ आई ने यहाँ पर बेचा है। साथ में अगर कंपनी के हम लोग अगर कैश फ्लो स्टेटमेंट की बात करते हैं तो कैश फ्लो स्टेटमेंट पॉजिटिव यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, मतलब कंपनी पैसा कमा रही है, सिर्फ कागजों में प्रॉफिट नहीं है, हाथ में भी आ रहा है। अब यहाँ पे कंपनी अगर हम लोग इक्विटी कैपिटल की बात करते हैं, राइट, वो भी स्टैंड अलोन बेसिस के ऊपर में, तो यहाँ पर देखने को मिल रहा है कंपनी का आज के दिन जो पैसा लगा हुआ है वो है पाँच हज़ार दो सौ इक्यासी करोड़ रुपया। अगर हम इसी चीज़ को हम लोग कंपेयर करके देख लेते हैं एक बार यहाँ से कि ये डेटा सही है कि नहीं, तो यहाँ पर देखने को मिल रहा है पाँच हज़ार दो सौ इक्यासी करोड़, दैट मीन्स कि बैलेंस शीट का जो डेटा है वो सही दे, देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे और चीज़ों की अगर बात करते हैं तो कंपनी का जो बोरोइंग है, जो नेगेटिव सेगमेंट में बताऊंगा, नेगेटिव सेगमेंट है बिकॉज कंपनी की बोरोइंग यहाँ पर बढ़ी है।
बोरोइंग क्यों बढ़ी है अगर उसकी बात करते हैं तो कंपनी ने अपनी जो फैक्ट्री है उसके अंदर में डेवलपमेंट देखने को मिला। कंपनी के जो फिक्स्ड एसेट्स हैं उसमें इंक्रीज देखने को यहाँ पर मिला है। इट मीन्स कि कंपनी फ्यूचर के अंदर में और ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करने वाली है। अब यहाँ पे अगर जिस तरीके से कंपनी ने अपना यहाँ पर फैक्ट्री के अंदर में इंक्रीज दिखाई, क्या उसी के साथ में कंपनी का रेवेन्यू भी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है? तो यहाँ पर देखने को मिलता है तो बाईस के अंदर में कंपनी का रेवेन्यू था अट्ठाईस सौ, फिर हुआ छब्बीस सौ पचास, बट अभी अगेन इंक्रीज होके मतलब दैट मीन्स कि कंपनी के रेवेन्यू में इंक्रीज भी देखने को मिल रहा है। दैट्स गुड कि कंपनी खर्चा करे तो वो रेवेन्यू में दिखना चाहिए बढ़ता हुआ। अगर कंपनी खर्चा ना करे फिर भी रेवेन्यू बढ़े तो दैट्स गुड, बट खर्चा करने के बाद में भी रेवेन्यू ना बढ़े तब थोड़ी दिक्कत की बात है भाई। नेक्स्ट अगर कंपनी की हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं, capital work in progress, that means कि कंपनी का अभी भी फैक्ट्री के अंदर में काम चल रहा है और साथ में ही कंपनी के अदर एसेट्स की बात करते हैं तो इन्वेंट्री अच्छी खासी पड़ी हुई है और साथ में कंपनी का ट्रेड रिसीवेबल सेगमेंट भी ठीक ठाक है, कैश भी अच्छा खासा पड़ा हुआ है। सो एवरीथिंग लुकिंग फाइन, इतना कुछ ग्रेट नहीं है बट फाइन। नेक्स्ट कंपनी का आप लोग थोड़ा सा अगर आ, इस डेटा को देखते हुए और चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पर देखने को मिला कंपनी का मेनली जो रेवेन्यू आ रहा है कहाँ से आ रहा है, पोर्टेबल स्पिरिट। दैट मीन्स हम दारू के साथ में इसको कंपेयर करने वाले हैं इस कंपनी के स्टॉक को। बाकी इसके अलावा कंपनी एपीआई सेगमेंट में भी काम करती है और उससे पहले देख लेते हैं कंपनी जो है जो पैरामिलिट्री फोर्सेज होते हैं, जो इसकी सीआरपीएफ हो गई, बीएसएफ हो गई, पैरामिलिट्री फोर्सेज होती हैं, इनके अंदर में कंपनी अपना जो विस्कीज होती है, जो दारू होती है वो बेचने का काम करती है मेनली, इनके साथ में इनका कॉन्ट्रैक्ट है। तो 19 स्टेट्स के अंदर में कंपनी ये जो है अपनी दारू बेचती है पैरामिलिट्री फोर्सेस को। और आगे फ्यूचर के अंदर में बोल रही है कि हम सी एस डी ऑपरेशंस के थ्रू और ज़्यादा बेचने की कोशिश करने वाले हैं और दूसरे हमारे जो ब्रांड्स हैं जो कि हम फ्यूचर में लॉन्च करने वाले हैं बहुत ही नियर फ्यूचर के अंदर में, उनको भी हम लोग इसी रूट से बेचने की कोशिश करने वाले हैं। ये तो कंपनी का एक सेगमेंट हो गया दारू वाला, जिसका मेनली रेवेन्यू कहाँ से आ रहा है हमको पता चल गया। दूसरा कंपनी का एपीआई सेगमेंट है जो कि बायो फार्मा डिवीजन है, दैट मीन्स कि प्लांट बेस्ड जो कई बार एपीआई होते हैं तो दवाइयाँ बनती हैं। एक तो होता है कि सिंथेटिक एपीआई जो कि केमिकल से बना बना के फार्मास जो दवाइयाँ वो बनाई जाती हैं। दूसरे होते हैं बायो जो कि प्लांट से पौधों से जो केमिकल एक्सट्रैक्ट एक्सट्रैक्ट किया जाता है उसके बाद में उससे दवाइयाँ बनती हैं, वो होता है बायो फार्मा एपीआई। सो उससे फिर दवाइयाँ बनती है। तो कंपनी के पास में यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी भी है जो किसी सेगमेंट में काम करती है। दैट्स अगेन नाइस. इसके साथ में कंपनी के कुछ सब्सिडरीज हैं जिनके आपको सामने नाम दिए हुए हैं। मेनली कंपनी का जो रेवेन्यू आ रहा है वो ये वाले जो जॉइंट वेंचर है यहाँ से मेनली कंपनी का अच्छा खासा रेवेन्यू आता हुआ देखने को मिलता है थोड़ा बहुत। साथ में ही हम लोग थोड़ा सा अब बैलेंस शीट को ऊपर नज़र डाल लेते हैं कंपनी के लेटेस्ट डेटा के अकॉर्डिंग। तो उसके अकॉर्डिंग कंपनी के पास में जो आज की जो इक्विटी कैपिटल है वो है 1716 करोड़ रुपया। सो 1716 करोड़ रुपये कंपनी के आज के दिन शेयर होल्डर्स का पैसा लगा हुआ है। बाकी जितना भी पैसा कंपनी में लगा हुआ है दैट इज ऑफ उधारी का पैसा लगा हुआ है। अब यहाँ पे ये देखने को मिले तो कंपनी की टोटल जो वैल्यू है आज के दिन वो है चार हज़ार। दैट मीन्स कि कंपनी का जो पीबी रेशियो है वो टू पॉइंट फोर टू के आसपास में चल रहा है, जो कि ठीक ठाक है। क्यों ठीक ठाक बोलूँगा? बिकॉज अगर हम लोग इसी सेगमेंट में, जो दारू के सेगमेंट में जो कंपनियां काम करती हैं, यूनाइटेड स्पिरिट हो गई, यूनाइटेड ब्रूवेरीज हो गई, रेडिको खेतान, एलिट ब्लेंडर्स, इनका अगर पी रेशियो चेक करोगे तो आप लोग यहाँ पे अठहत्तर, सॉरी पीबी रेशियो पहले चेक कर लो, यहाँ पे पंद्रह, तेरह, ग्यारह, बीस और कंपनी अपनी जो वाली है इसका ढाई। दैट मीन्स कि जो सेगमेंट में कंपनियां हैं उनके मुकाबले कंपनी सही वैल्यू पर आज के दिन अवेलेबल है उनके मुकाबले। दूसरा, इसी के मुकाबले अगर पी रेशियो की बात करते हैं तो इनका जो पी रेशियो है seventy eight, one hundred twenty four, one hundred one, seventy six, thirty five और इस कंपनी का जो पी रेशियो है वो कितना है ट्वेंटी सिक्स। दैट मीन्स कि सबके लोवेस्ट लेवल पे बैठा हुआ है। कंपनी कमाई अच्छी कर रही है, पीबी रेशियो ठीक है, पी रेशियो ठीक है और कंपनी जिनको टारगेट कर रही है कस्टमर्स वो सीएसडी वाले जो हैं, जो पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, कैंटीन के थ्रू जो सामान लेते हैं। एक तो होती है आर्मी की कैंटीन, वो अलग होती है, सीएसडी कैंटीन जो पैरामिलिट्री फोर्सेज की जो कैंटीन होती है वो अलग टाइप की होती हैं। उनके अंदर में ज़्यादा सस्ता सामान नहीं मिलता है यूजुअली मार्केट के मुकाबले, बट थोड़ा सस्ता मिलता है। वैसे बेसिकली मैंने देखा कि मार्केट के मुकाबले कई बार मार्केट में सस्ता मिलता है, पैरामिलिट्री फोर्सेज की जो कैंटीन है उनमें तो उल्टा महंगा मिलता है। सो यहाँ पर ये सिर्फ एक जनरल इन्फॉर्मेशन थी। अगर आप लोग जाके मार्केट में चेक करोगे तो आपको डिफरेंसेस पता चल जाएंगे। मैंने एक बार फ्रीज खरीदा था, इसमें मैंने एक बार सोचा कि सीएसडी के थ्रू खरीदते हैं, तो मैंने पता किया मार्केट के अंदर में, तो मार्केट से मेरे को अच्छे उससे भी सस्ता मिल गया, कम से कम दो तीन हज़ार रुपये सस्ता मिल गया। नव अब देख लेते हैं कंपनी का हम लोग कि फ्यूचर किस तरीके से चल सकता है। तो पास्ट को देखते हुए फ्यूचर प्रेडिक्ट करना पड़ता है, उसके लिए हमारे पास में एक सॉफ्टवेयर ऑलरेडी बना हुआ है जो कि फ्यूचर को प्रेडिक्ट करने में हमारी मदद करता है। तो पिछले कुछ सालों के अंदर में कंपनी ने जिस तरीके से नेट प्रॉफिट्स कमाए हैं, कंपनी के पास में जितना रिजर्व होने के बाद में, तो कंपनी का 700 रिजर्व था 2016 के अंदर में, रिजर्व मतलब शेयर होल्डर्स का जो पैसा है वो 700 करोड़ रुपए के आसपास में था। उसके ऊपर कंपनी ने ये ये प्रॉफिट्स सालों साल कमाए पिछले आठ साल के अंदर में। उसके बेसिस पे कंपनी ने नेट जो सी ए जी आर रिटर्न निकाला that was of thirteen percent. अगर उसकी हम लोग अगले दस साल में प्रोजेक्ट करते हैं कि अगर थर्टीन परसेंट का रेवेन्यू अगर फ्यूचर में भी कंपनी जनरेट कर लेती है तो आज का कंपनी का जो टोटल रिजर्व जो पैसा है वो दो हज़ार करोड़ के आसपास में है। तो कंपनी का शेयर प्राइस जो है वो अगले दस साल के अंदर में तेरह सौ रुपये से रह के सात हज़ार रुपये के बीच में कहीं पर रह सकता है, अगर इसी रेंज में कमाता है तो। अगर इससे ज़्यादा कमा लेता है तो फिर इससे भी ऊपर जा सकता है। कई बार क्या होता है कि कंपनी का पीबी रेशियो भी बढ़ जाता है, तो अभी रिसेंटली पिछले दस सालों के अंदर में जो पीबी रेशियो रहा है वो पॉइंट सिक्स से लेकर के थ्री के बीच में रहा है। अभी जो है हाल फिलहाल दो के आसपास में है, जो कि अगर, अगर टॉप पे जाता भी है तो चार्ट वाइज भी देखा जाए तो कंपनी का स्टॉक दो हज़ार तक जा सकता है। तो पीबी रेशियो उसको डिफाइन करता है कि हाँ रेंज के अंदर में है, पी रेशियो डिफाइन करता है कि हाँ रेंज के अंदर में है। साथ में ही कंपनी का जो जिस तरीके से नेट प्रॉफिट बढ़ रहा है वो भी डिफाइन करता है कि रेंज के अंदर में ही दो हज़ार का टारगेट अचीव हो सकता है नियर टर्म के अंदर में, टेक्निकली जिसने जो भी, जो भी हमें डेटा मिला है उसके हिसाब से।
सो अब फाइनल व्यू क्या बन रहा है कंपनी को लेकर के? देखो अब कंपेरेटिवली अगर देखा जाए पॉजिटिव है। कंपनी का जो नेगेटिव पॉइंट ऑफ व्यू अगर अपने को देखने को मिल रहा है तो वो है कंपनी का लोन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। बट अगर आप लोग कंपनी नहीं खोलोगे, फैक्ट्री अगर नहीं बढ़ाओगे या फिर आगे बढ़ाओगे, फैक्ट्री का कंस्ट्रक्शन करोगे तो लोन तो लेना पड़ेगा, क्योंकि वो that is the cheapest source, जो कि हम फंड्स का जो चीपेस्ट सोर्स है वो लोन होता है। अगर हमें दिख रहा है कि मार्केट के अंदर में वही चीज़ है फ्यूचर में बिकने ही वाली है तो चीपेस्ट सोर्स लोन होता है। अगर कई बार क्या होता है कि हमारा बिजनेस नहीं चल पाता है तो फिर दिक्कत आती है। बट दारू वाला सेगमेंट तो कम ऑन यार, फौज को दारू बेच रही है, फौज वाले रुकेंगे क्या? सवाल ही नहीं उठता। So finally our review is positive on this. अब आपको क्या लगता है पॉजिटिव, जो आपको डिसीजन लेना है कोई भी पॉजिटिव या नेगेटिव कंपनी के बारे में, वो आपका खुद का गेम है, आपका खुद का सोचने विचारने की चीज़ें हैं और रिसर्च करके आप लोग उसके ऊपर सोच विचार करके डिसीजन ले सकते हैं। इस एनालिसिस के बेसिस मत लें, खुद और एनालिसिस करें उसके बाद में डिसीजन लें। This was just a limited review, ये मेरे पॉजिटिव्स एंड नेगेटिव्स थे। Finally I hope this analysis was helpful for you and see you tomorrow.